अरे यार, मैंने चार जी बी रैम वाला फ़ोन ले लिया, काश मैं छह जी बी रैम वाला फ़ोन लेता। नहीं यार, मैंने छह जी बी रैम वाला फ़ोन लिया, काश मैं आठ जी बी रैम वाला फ़ोन लेता, या फिर मैं बारह जी बी रैम वाला फ़ोन ही लेकर सारे मसले को हल कर देता हूँ। ये कंफ्यूजन आपके दिमाग में रहता है, मुझे पता है। मार्केट में जितने भी फोन्स लॉन्च हो रहे हैं उनमें अलग अलग तरीके के आपको ऑप्शंस मिलते हैं, फोर, सिक्स, एट, ट्वेल्व, अभी आगे चल के तो ट्वेंटी फोर जी बी रैम वाले फोन्स भी अवेलेबल हो जाएंगे मार्केट के अंदर। तो यहाँ पर आप जो कंफ्यूज हो रहे हैं, इस वीडियो से आपकी कंफ्यूजन में दूर करने वाला। आपको मैं डिटेल में बताऊंगा कि एग्जैक्टली रैम होता क्या है, उसकी इंपॉर्टेंस कितनी है, आपको कितने जी बी का रैम आपके फ़ोन में होना चाहिए या कितने जी बी रैम वाला फ़ोन लेना चाहिए, और साथ ही साथ फ्यूचर क्या होगा रैम का, उसके बारे में बात करेंगे। ऐसे वीडियोस दोस्तों आपको अगर पसंद आ रहे हैं, हमारे एक्सप्लेनेटरी वीडियोस जो हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करके रखिए और कमेंट में जरूर बताना कि आपके पास जो फोन है उसमें कितने जी बी की रैम है। अब एग्जैक्टली यहां पर रैम होता क्या है? रैम का जो फुल फॉर्म है वो है रैंडम एक्सेस मेमोरी। हमें इससे मतलब नहीं है, हमें जानना है कि रैम क्या है। रैम बेसिकली क्या है कि वो आपके एक फोन में सुपर फास्ट टाइप स्टोरेज होता है। जो आपका फोन का मेन स्टोरेज होता है उससे कई ज्यादा वो फास्ट होता है। कुछ पार्ट ऑफ स्टोरेज वो इस्तेमाल करता है, जिसमें आपके सारे ऐप्स, फोटोज, वीडियोस, म्यूजिक आसानी से रहते हैं, जिससे आपका फोन फास्ट फील होता है। हम्म हाँ, आपको एक फिजिकल एग्जांपल देता हूं कि रैम एग्जैक्टली कैसे काम करता है। फॉर एग्जांपल अगर आप देखोगे तो मेरे पास यहां पर लेगोस है और मुझे इनको बिल्ड करना है, तो मैं लॉजिकली क्या बन गया, बिल्डर। जैसे कि आप मुझे प्रोसेसर भी समझ सकते हैं। और अगर मुझे इनको बिल्ड करना है तो मेरे पास डेफिनेटली एक टूल बॉक्स होना चाहिए जिनमें से मैं सारे लेगोस निकालूं और इनको बिल्ड करूं। और अगर वो टूल बॉक्स मुझसे काफी ज्यादा दूर है तो मुझे बहुत समय लग जाएगा, तो यहां पर काम काफी स्लो होगा, मतलब फोन लैग होगा। और अगर टूल बॉक्स मेरे काफी नजदीक है तो मैंने यहां से उठाया और इनको बनाना यहां पर जो है वो शुरू कर दिया। इसी तरीके से जो टूल बॉक्स है वो रैम है, वो जितना आपके पास है, जितना फोन के अंदर वो काम कर रहा है वो बहुत जरूरी है। सारे काम मैं क्विकली कर सकता हूं। बनाते हैं कुछ। हाँ, एक और एग्जाम्पल मेरे पास ये भी है। मेरे पास है ये बैकपैक और मेरे पास है पॉकेट्स। अब यहां पर आप खुद बताइए कि सबसे जल्दी मैं कहां से चीजें बाहर निकालूंगा, गेस करिए। हम्म पॉकेट्स, क्योंकि बैग निकालने के लिए मुझे पूरा बैग को यहां से निकालकर फिर उसमें हाथ डालकर सारी चीजें निकालनी पड़ेगी। इसी तरीके से जो बैग है ये मेरा मेन स्टोरेज है, काम तो बहुत करता है, चीजें बहुत स्टोर करता है, लेकिन अगर क्विकली मुझे कुछ चाहिए, मुझे बहुत सारा काम जल्दी करना है, तो मैं अपने पॉकेट्स में हाथ डालूंगा जो कि है रैम, फास्टर स्टोरेज, और यहां से सारी चीजें निकालकर मैं उनका इस्तेमाल कर सकता हूं। और ये दोनों एक साथ होना बहुत जरूरी है। अब देखिए दोस्तों, पहली बार जब आप अपने फोन को बूट करते हैं और कोई भी ऐप को ओपन करते हैं तो यहां पर आपका जो फोन है वो क्या करता है, आपका फोन जो है वो कुछ पार्ट यहां पर लेता है आपके ओ एस यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम, और कुछ पार्ट ऑफ ऐप्स लेता है आपके मेन स्टोरेज से सीधे उसको फास्टर स्टोरेज यानी कि रैम के अंदर भेज देता है, ताकि आप जितना भी काम करें वो क्विकली हो जाए। अब जैसे कि आप अपने ऐप का इस्तेमाल करते हैं और उसको बंद कर देते हैं तो वो ऐप गायब नहीं हो जाता है, वो ऐप आपके रैम में यानी कि जो फास्ट स्टोरेज है उसमें रहता है, ताकि जब भी आप उस पर जाए तो आप क्विकली दोबारा उसका इस्तेमाल कर सके, जिसको हम मल्टीटास्किंग भी बोलते हैं। आप देखेंगे मल्टीपल ऐप्स आप ओपन करते हैं, ऐप्स के बीच में मल्टीटास्क करते हैं, कभी ये ऐप यूज़ किए कभी वो ऐप यूज़ किए, ये सारा के सारा जो आप काम करते हैं ये all thanks to RAM. Imagine दोस्तों, अगर फोन में रैम नहीं होगा तो आप जितने भी ऐप्स ओपन करते हैं और उसको जब बंद कर देते हैं तो वो उसके बाद जब आप ओपन करने की कोशिश करेंगे तो वो कंप्लीटली रीस्टार्ट हो जाएगा। वो मेमोरी में कोई ऐप रखेगा ही नहीं, क्योंकि उस फोन में रैम है ही नहीं। और वैसे भी कोई भी फ़ोन बिना रैम के नहीं आता, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है। नहीं तो वो फ़ोन जो है कितना भी सुपर फास्ट क्यों ना हो, कितना भी पावरफुल प्रोसेसर उस फ़ोन में क्यों ना हो, अगर रैम ना हो तो वो एकदम स्लोवेस्ट फ़ोन बन जाएगा पूरे वर्ल्ड का। अब आपको बता दूं कि आपके फ़ोन में कितने जी बी की रैम यहाँ पर जो है वो होनी चाहिए। सिंपल से आपको बताता हूँ, आजकल हमें चार जी बी, छः जी बी, आठ जी बी, बारह जी बी ये कॉमन है, ये सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर आप मुझसे पूछते हैं the more the better. लेकिन क्या होता है ना कि ज़्यादा रैम वाले जो फ़ोन्स आते हैं वो थोड़े महंगे भी होते हैं। आजकल बजट के अंदर हमें चार और छः जी बी बड़े कॉमन देखने को मिलते हैं, कभी कभी एट जी बी वाले भी ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो इनके बीच में हमें किसको चूज करना चाहिए? देखिए, आप चार जी बी रैम वाले फ़ोन से भी सारे काम कर सकते हैं, आपको ज़रूरी नहीं कि आपको एट जी बी रैम वाला फ़ोन ही लेना है। लेकिन जैसे कि मैंने पहले बताया कि the more the better. अब फॉर एग्जाम्पल आईफोन्स का ही ले लेते हैं। एप्पल अपने आईफोन्स आज से पिछले साल या उसके पहले, अगर आप एक दो साल पहले देखेंगे, फ्लैगशिप आईफोन्स लॉन्च करता है और उनमें भी चार जी बी की ही रैम देता था। तो एप्पल कैसे मेंटेन करता था उनके फ़ोन की स्मूथनेस को? तो यहां पर खेल आता है ऑप्टिमाइजेशन का। अगर ब्रांड चार जी बी की रैम देती है और उसको वेल ऑप्टिमाइज करती है तो वो एट जी बी रैम वाले फ़ोन की तरह काम करेगा। आजकल मार्केट में ऐसे भी फोन है जिनमें एट जी बी की रैम है और फोन हैंग और लैग करता है। ये सारा का सारा काम जो है वो ऑप्टिमाइजेशन पे जाता है, सॉफ्टवेयर पे जाता है कि कितने एड्स है, कितने ब्लोटवेयर है, न जाने कितने डेटा ब्रीच हो रहा है और क्या कुछ हो रहा है। इस वजह से भी आपका फोन लैग होता है। जनरली यहाँ पर अगर आप मुझसे पूछते हैं तो चार जी बी जो वो सफिशिएंट है, लेकिन अगर आप छह जी बी वाला रैम लेते हैं तो बेटर है और एट जी बी सबसे बेस्ट है। ट्वेल्व जी बी की तरफ बढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो मोर देन बहुत ज़्यादा हो जाता है, उसकी उतनी कैपेसिटी भी नहीं हमारी यूज़ करने की, उसमें ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि बारह जी बी का रैम वाला फ़ोन है तो वही लेना है। मेरे हिसाब से सिक्स एट ये बेस्ट है और फोर जी बी वाले फ़ोन्स भी अगर आप लेते तो वो सफिशिएंट है। अब फ्यूचर ऑफ रैम की बात करते हैं। L P D D R five X फिलहाल के लिए सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है जो हमें स्मार्टफोन्स में देखने को मिल रही है, लेकिन इसके बाद आएगा L P D D R six जो हमें आने वाले एक या दो साल के अंदर मिल सकता है और बताया जा रहा है कि सैमसंग इस पर बहुत पहले से काम कर रहा है। ये आपका जो L P D D R five X होगा उससे कई गुना ज़्यादा फास्ट होगा, इसमें आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा बूस्ट हो सकती है अगर मल्टीटास्किंग की और ऐप में जो मेमोरी होती है उसकी बात करते हैं। एक और टेक्नोलॉजी ये भी बहुत आम हो जाएगी जिसको बोलते हैं U M A, unified memory architecture. इसका मतलब ये होता है कि जो रैम होगा और जो स्टोरेज होगा वो एक ही पूल ऑफ मेमोरी होगा, एक ही चिप के ऊपर दोनों को इंटीग्रेट किया जाएगा ताकि दूसरी चीज़ों का इस्तेमाल करने का बॉटलनेक नहीं होगा। अलग अलग देंगे तो वो अलग अलग टास्क परफॉर्म करेंगे, यहाँ पर दोनों को एक ही तरह एक ही जगह पर लगाया जाएगा, एक साथ जोड़ दिया जाएगा ताकि सारा काम यहाँ पर दोनों मिलके करे, तो आपका जो स्पीड होगा, जो इंप्रूवमेंट होगी वो पहले से काफी फास्ट हो जाएगी। और आगे चल के ये भी बताया जा रहा है कि डेफिनेटली अभी हमें ए आई का जो वो टास्क देखने को मिल रहा है, सॉफ्टवेयर के अंदर बहुत सारे इंटीग्रेशन हो रहे हैं, वैसे ही रैम भी जो होगा वो ए आई के टास्क के साथ में आ सकता है। बहुत सारे ऐसे रैम स्टोरेज आएगी जिसमें ए आई का सपोर्ट होगा। वो कैसे काम करेगा फिलहाल के लिए इसके बारे में पता नहीं है, लेकिन ऐसे भी लीक्स यहाँ पर निकल कर आई थी। तो मैंने आपको सारी चीजें क्लियर कर दी और बता दिया कि एग्जैक्टली रैम होता क्या है, ये कैसे काम करता है और रैम ना हो तो क्या हो सकता है और आपको कितने जी बी का रैम वाला स्मार्टफोन लेना चाहिए और फ्यूचर ऑफ रैम यहाँ पर कैसा होने वाला है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है या इस वीडियो से आपकी हेल्प होती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, सपोर्ट करिए और जो मैंने कमेंट करने बोला था कि आपके फ़ोन में कितने जी बी की रैम है ये मुझे ज़रूर बताना। लाइक करिए। तब तक के लिए ऑलवेज कीप स्माइलिंग।